हेलो गाइस, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Learning Civil Technology में। आज हम लोग बात करने वाले हैं कि how to read measuring tape. हम लोग साइट पे जाते हैं और बहुत अच्छे अच्छे हम इंजीनियर्स की भी बात करें, सुपरवाइज़र तो छोड़ ही दो, मैंने खुद अपने रियल लाइफ एक्सपीरियंस बता रहा हूँ कि Measuring Tape जो होती है ना, उसको देखना परफेक्टली किसी को भी नहीं आता है। मैंने अभी से एक साल पहले एक वीडियो बनाया था कि how to check measuring tape, जिस पे आप लोग का बहुत प्यार मिला और उस वीडियो पे लगभग थ्री मिलियन से भी ज़्यादा व्यूज़ है। तो मैंने सोचा कि उसको और ज़्यादा इलस्ट्रेट किया जाए ताकि छोटी सी छोटी चीज़, चाहे वो सूत से लेके इंच से सेंटीमीटर, मीटर, मिलीमीटर, एवरीथिंग, वो सभी चीज़ कवर करूँ एक वीडियो में। तो आज के वीडियो में मैं एवरीथिंग कवर करने वाला हूँ। ये वीडियो अगर आप देख लोगे तो साइट पे आपको Measurement Tape रीड करना ना आए ऐसा हो नहीं सकता, मैं इसकी गारंटी लेता हूँ। तो वीडियो को आप एंड तक जरूर देख सकते हो। आप देख सकते हैं मेरे हाथ में एक टेप है, ये FREEMANS का टेप है जो मैं अपने साइट पे यूज़ करता हूँ पर्सनली। FREEMANS का टेप जो होता है वो मैंने देखा है क्वालिटी वाइज बहुत अच्छी होती है और इसको आप भी ले सकते हो और इसको पर्सनली आप यूज़ कर सकते हो अपने कंस्ट्रक्शन साइट पे। इस Measuring Tape को मैंने अमेजन से खरीदा था। अगर आप लोग चाहते हो इसको लेना तो इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मैंने अमेजन का लिंक डाल दिया है, आप वहाँ से परचेज कर सकते हैं। FREEMANS अपने प्रोडक्ट के ऊपर मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट्स पे आपको लाइफ टाइम वारंटी देती है, जो कि बहुत अच्छा लगता है मुझे। अगर इसके फीचर्स की बात करें तो यहाँ पे आपको एक लॉक मिलता है, ये लॉक आप देख पा रहे हो। इसको अगर आपको खोलना है, खोल के अगर आपको कोई मेजरमेंट लेनी है और इसको लॉक करना है तो देखो ये मैंने इसको लॉक कर दिया, अब ये नहीं जा रहा है। इसको मैं छोड़ूंगा, रिलीज़ करूंगा तो ये अंदर चला गया। तो ये लॉक जो है ये बड़े काम की चीज़ होती है। इसके साथ ही इसके बॉडी की जो फिनिशिंग है वो बड़ी तगड़ी है, बहुत मजबूत है। और इसके साथ ही आपको इस टेप के पीछे में आपको एक क्लिप मिल जाता है जिसको आप अपने पैंट के बेल्ट में या पॉकेट पे आप इसको लटका सकते हो ताकि ये मिस नहीं होगा और ये आपके पास रहेगी। तो चलिए ज़्यादा देर नहीं करते वक्त मैं इस ट्यूटोरियल को स्टार्ट करता हूं, जिसमें मैं पूरे डिटेल में आपको सभी चीज़ बताने वाला हूं। स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं, मैं इस विश्वकर्मा पूजा पे आप लोगों के लिए एक छोटा सा गिव अवे लाया हूं। गिव अवे क्या है आप यहाँ पे देख सकते हैं। FREEMANS का मेरे पास टेप है, टेन Measuring Tape, ये मैं आप लोग को दे दूंगा। आपको कुछ भी इसके लिए करना नहीं होगा एक्स्ट्रा कुछ भी। आपको क्या करना है, बस वीडियो को एंड तक देखना है, वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, ताकि इस ट्यूटोरियल से सभी कोई इसको सीख सके। I am sure last video जो थ्री मिलियन गया था, ये वीडियो उससे भी ज़्यादा जाएगा, क्योंकि मैं इसको उसी तरीके से ट्यूटोरियल के हिसाब से आप लोग के लिए बना रहा हूँ, ताकि आप लोग के लिए बहुत ज़्यादा ये हेल्पफुल हो सके। तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। तो चलिए how to study measuring tape का ट्यूटोरियल को हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आप यहाँ पे देख पा रहे हो, सबसे ऊपर में यहाँ पे FREEMANS जो कि कंपनी का नाम है वो लिखा हुआ है इस टेप पे। अब आप देखिए यहाँ पे ये लिखा हुआ है five metre. Five metre in the sense ये क्या बोलना चाहता है, इस टेप से हम लोग मैक्सिमम जो मेजर कर सकते हैं वो फाइव मीटर मेजर कर सकते हैं।
क्लियर हो गया आपको। वैसे FREEMANS की टेप जो है वो अलग अलग यहाँ पे मेजरमेंट में आपको मिल जाती है। तीन मीटर, पाँच मीटर, साढ़े सात मीटर, दस मीटर, तीस मीटर, पंद्रह मीटर, इसके रेंज में आपको मिल जाती है। आप वेबसाइट पे जाके भी देख सकते हो। सभी चीज़ के लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो ये फाइव मीटर मतलब मैक्सिमम इस टेप से हम लोग फाइव मीटर मेजर कर सकते हैं। अब इसके बगल में आप यहाँ पे देख रहे हैं नाइनटीन एम एम लिखा हुआ है। अब ये नाइनटीन एम एम का मतलब क्या है, ये क्या यहाँ पे डिमॉन्स्ट्रेट करता है। तो अगर हम लोग यहाँ पे इस टेप को यहाँ पे खोलेंगे तो ये मैंने टेप खोल दी, ठीक है। अब ये टेप का जो ये आप देख रहे हो ना, ये विथ कितना है, ये जो विथ है, ये विथ मेरा नाइनटीन एम एम है। समझ में आ गया। इसको अगर हम लोग यहाँ पे मेज़र करेंगे, आप यहाँ से लेके अगर यहाँ तक ये वर्टिकल अगर आप ये विथ मेज़र करोगे तो ये आपका नाइनटीन एम एम आएगा। क्लियर हो गया। तो नाइनटीन एम एम क्या यहाँ पे डिमॉन्स्ट्रेट कर रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये मैंने इस टेप को यहाँ पे खोल दिया आप लोग के लिए, ठीक है। सबसे पहले एक चीज़ मैं बता दूं, आप ये जो स्टील का ये आप देख रहे हैं, ये स्टील का, इसका एक बहुत बड़ा फंक्शन होता है। सबसे पहले तो एक फंक्शन मैं आपको बता दूं, जब आप मेजरमेंट करते हो ना, तो ये देखिए, मैं इसको अगर आप दिखाऊं, यहाँ पे आप एक होल देख रहे हैं, ये होल का फंक्शन क्या है। मान लीजिए आपके वहाँ पे जहाँ पे आप मेज़र कर रहे हो वहाँ पे एक नेल्स गड़ा हुआ है, तो उस नेल्स को इसके अंदर आप फंसा के ना मेज़र ले सकते हो। मान लीजिए यहाँ पे ये नेल्स करा है, आप नेल्स के अंदर में इसको फंसा लिए और खींच के इसका मेजरमेंट आप चेक कर सकते हो। इससे क्या है कि आपको दूसरों की हेल्प लेनी नहीं पड़ेगी और ये मेजरमेंट भी आपको एग्जैक्ट दिखाएगा। और एक इंपॉर्टेंट फंक्शन इसका बहुत बड़ा है, वो क्या है आप देख लो, मैं बताता हूँ। आप अगर Measurement Tape में देखोगे तो ये चीज़ हल्का लूज होता है। देखिए इसको मैं अगर हिला रहा हूँ तो एक टन टन आवाज़ आ रही है। इसका मतलब क्या है, यहाँ पे एक गैप है। वो गैप क्यों प्रोवाइड किया गया है और गैप कितना है, वो गैप कितना है तो देख लो, ये जो आप देख रहे हो ना, इसका जो थिकनेस है, इसका जो थिकनेस है वही आपको यहाँ पे गैप मिलता है। समझ में आ गया। और वो गैप क्यों है, मान लीजिए हम लोग का एक वॉल है, हम लोग यहाँ से चेक कर रहे हैं, तो जब हम लोग ये मेजरमेंट लेंगे ना, ऐसे पुश करेंगे तो देखो ये लॉक हो गया, बीच में जो गैप था ना वो चला गया। और वो गैप क्या था, वो एडजस्ट कैसे करता है देख लो, हम लोग टेप में हम लोग बाहर से मेजर कर रहे हैं ना, तो इसका एक थिकनेस कवर कर रहा है, इसलिए ये अंदर की तरफ फिक्स हो गया। अब जब ये अंदर की तरफ चला गया तो वो जो थिकनेस हमें चाहिए था टेप के एक एंड से, वो इसको ले रहा है। अब मान लीजिए हम लोग किसी चीज़ को बाहर से मेजर कर रहे हैं, तब इसको खींचेंगे, खींचेंगे मतलब इसका जो थिकनेस था ना, वो थिकनेस क्या हुआ, यहाँ पे खुल के बाहर की तरफ निकल गया। अब जो हम लोग मेजरमेंट ले रहे हैं वो अंदर से ले रहे हैं, ना कि बाहर से ले रहे हैं। I hope आप लोग को ये चीज़ क्लियर हो गया है। अगर आपको क्लियर नहीं हुआ है तो इसको एक बार और एक बार आप समझिए, सुनिए, तो आपको क्लियर हो जाएगा। तो I hope इसकी आप इंपॉर्टेंस को समझ गए होंगे। अब चलिए मैं आपको स्टडी करना सिखाता हूँ इस स्टेप को।
अब आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, सबसे पहले मैं नीचे आपको दिखाता हूँ। नीचे आप देख लीजिए, यहाँ पे यहाँ पे आप देख सकते हैं, दिख नहीं रहा होगा, लेकिन यहाँ पे वन है, यहाँ पे टू है, यहाँ पे आप थ्री देख पा रहे हैं, यहाँ फोर है, फाइव है, सिक्स है, सेवन है, एट, नाइन, टेन, इस तरीके से ये चला गया। अब ये one two three four five six जो है ये क्या डिमॉन्स्ट्रेट कर रहा है, ये बता रहा है आपको सेंटीमीटर। आई होप आप लोगों को क्लियर हो गया। ये सेंटीमीटर आपको बता रहा है, मतलब ये आपका एक सेंटीमीटर है, ये आपका दो सेंटीमीटर, ये तीन सेंटीमीटर, ये चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस सेंटीमीटर। अब दस के बाद जब एक आ रहा है ना तो ये इसमें ऐड हो जाएगा, यानी कि ग्यारह सेंटीमीटर, बारह सेंटीमीटर, तेरह सेंटीमीटर, इस तरीके से ये चला जाएगा। क्लियर हो गया। अब नेक्स्ट आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं अगर आपको दिखाऊं सेवन सेंटीमीटर, एट सेंटीमीटर, मान लीजिए ये आपका एक सेंटीमीटर हुआ टोटल। अब इस एक सेंटीमीटर को यहाँ पे देखो कितना पार्ट में डिवाइड किया गया है, टेन पार्ट में डिवाइड किया गया है। आप देख सकते हैं यहाँ पे, आप देख लीजिए यहाँ से लेके यहाँ तक एक सेंटीमीटर है और इसके अंदर में यहाँ पे टेन डिवीजन है। तो एक एक डिवीजन को यहाँ पे क्या कहा जाता है, मिलीमीटर कहा जाता है। तो आप बोल सकते हो एक सेंटीमीटर के अंदर में हमारा कितना मिलीमीटर है, दस मिलीमीटर है। ठीक है, ये बीच में जो आता है ये फाइव मिलीमीटर हुआ, पाँच इधर है, पाँच इधर है, टोटल मिलाकर दस मिलीमीटर आपको यहाँ पे दिख रहा है। आई होप ये क्लियर हो गया है। चलिए कुछ एग्जाम्पल कर लेते हैं हम लोग यहाँ पे। मान लीजिए आपका एक मेजरमेंट यहाँ पे आया है और आपसे पूछा जा रहा है कितना मिलीमीटर है बताओ, तो आप कितना बताओगे, सेवन तक आपका हो गया सेवेंटी मिलीमीटर, समझ में आ गया, और यहाँ पे फिर फाइव यानी कि सेवेंटी फाइव मिलीमीटर। तो क्लियर हो गया। और मिलीमीटर आपको जानना बहुत ज़रूरी भी है क्योंकि इंजीनियरिंग का जो यूनिट कहा जाता है ना वो मिलीमीटर को ही कहा जाता है। मैक्सिमम कंट्री में मिलीमीटर को ही यूज़ किए जाते हैं, कुछ कंट्री में फीट इंच ये सब यूज़ किया जाता है, लेकिन इंजीनियरिंग यूनिट एक्चुअली में मिलीमीटर को ही कहा जाता है, तो आपको ये पता होना चाहिए। अब मान लीजिए आपको कोई यहाँ पे पूछ लिया, कुछ आप मेजरमेंट कर रहे हो और आपका ये पॉइंट यहाँ पे आता है, तो ये कितना हुआ, टेन तक जाओगे यानी कि ये हंड्रेड मिलीमीटर और फिर फाइव यानी कि एक सौ पाँच मिलीमीटर, हंड्रेड एंड फाइव मिलीमीटर। तो मिलीमीटर आपको यहाँ पे स्टडी करना आई होप आ गया है। इसी तरीके से आप जाओगे तो eleven, twelve, thirteen centimetre, thirteen centimetre यानी कि टेन से मल्टीप्लाई कर दो वन थर्टी मिलीमीटर। इसी तरीके से आप चले आओ, यहाँ पे चला जाएगा। आई होप आप लोग को यहाँ पे सेंटीमीटर क्लियर हो गया है, मिलीमीटर क्लियर हो गया है। अब चलिए हम लोग ऊपर देखते हैं ये क्या माजरा है, ये क्या दिया हुआ है। ऊपर में देखो यहाँ पे, यहाँ पे एक वन दिख रहा है, फिर ये टू दिख रहा है, ये थ्री, फोर, फाइव, सिक्स, सेवन, ये सब चीज़ क्या है, ये एक्चुअली में इंच है हमारा। समझ में आया? इसको ही हम लोग बोलते हैं। यहाँ तक हुआ एक इंच, यहाँ तक हुआ दो इंच, यहाँ तक हुआ तीन इंच, चार इंच, पाँच इंच, छः इंच। और जब इस तरीके से हम लोग करते करते आगे जाते हैं, हम लोग इसको खोलता हूँ मैं इसको और थोड़ा, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 10 इंच, 11 इंच और यहाँ पे देखिए 12 नहीं लिखा हुआ है, ये रेड कलर में जीरो वन दिखा रहा है। इसका मतलब यहाँ पे 12 इंच होना चाहिए था, लेकिन यहाँ पे 12 नहीं लिख के जीरो वन लिखा है, मतलब यहाँ पे एक फीट हो गया। इसका मतलब क्या बोल सकते हो, एक फीट में हमारा कितना इंच होता है, 12 इंच होता है। ये चीज़ क्लियर हो गया। तो यहाँ से लेके अगर हम लोग यहाँ तक लेते हैं तो ये मेरा ये एक फीट हुआ। तब जब 12 पे मेरा एक फीट आ रहा है, इसका मतलब जब 24 पे जाएंगे तो मेरा दो फीट होना चाहिए। चलिए देख लेते हैं हम लोग चेक करके। जैसे जैसे हम लोग यहाँ पे जाएंगे, चलिए इसको मैं थोड़ा सा बढ़ाता हूँ। ये देखिए 23, 24, 24 की जगह हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं कि दो लिखा हुआ है। दो का मतलब क्या हो गया हमारा, ये दो फीट है यहाँ पे। तो एक एक फीट में हमारा कितना होता है, 12 इंच करके होता है, जो आप यहाँ पे क्लियर हो गए आपका। अब एक चीज़ और यहाँ पे देखिए, अब यहाँ पे आप जब देखते हो ये मेरा कितना हुआ, एक फीट, ठीक है, एक फीट हो गया यानी कि 12 इंच। अब इसी के बगल में आप यहाँ पे देख सकते हैं वन डैश वन डाला हुआ है, ये आप देख रहे हो वन डैश वन यहाँ पे डाला हुआ है, ये वन डैश टू डाला हुआ है। इसका मतलब क्या है, यहाँ पे अगर आते हैं हम लोग, ये वन डैश वन मतलब इसको डिमॉन्स्ट्रेट कर रहा है इसको, ठीक है, ये वन डैश टू मतलब ये फोर्टीन के इसको। इसका मतलब क्या है, ये हमारा हो गया एक फीट एक इंच। पहला वाला जो है वो फीट बोलता है, बाद वाला जो है वो इंच बोलता है। तो तेरह पे जैसे ही हम लोग आते हैं इसको क्या बोलेंगे, एक फीट एक इंच। चौदह पे जाएंगे तो एक फीट दो इंच, पंद्रह पे जाएंगे तो एक फीट तीन इंच। इसी चीज़ को यहाँ पे ये बता रहा है। तो I hope ये भी आपको क्लियर हो गया है। अब हम लोग और थोड़े डीप में जाते हैं, हम लोग एक इंच को अब बाइफर्केट करेंगे, यहाँ पे डिवाइड करेंगे। देखिए मैं मान लेता हूँ दस से ग्यारह के बीच के पार्ट को, ठीक है। अब सबसे पहले देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक हमारा कितना है, ये एक इंच है पूरा, ठीक है। अब एक इंच को यहाँ पे अगर आप देखोगे ना गौर से, तो पहले सबसे पहले चार पार्ट में डिवाइड किया है। ये एक पार्ट हुआ, फिर ये एक पार्ट हुआ, फिर ये एक पार्ट हुआ, फिर एक पार्ट हुआ, मतलब चार पार्ट में डिवाइड किया। आप ये मेन वाला जो देख सकते हो, ये, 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 मतलब तीन बार अगर लाइन टानोगे तो चार डिवाइड हुआ ना, मतलब एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, चार डिवाइड कर दिया गया, ठीक है। तो इसको मैं क्या करता हूँ ना, आपको पेज पे यहाँ पे बना के दिखाता हूँ ताकि और ज़्यादा अच्छे से क्लियर होगा आपका, ठीक है। आप मान लीजिए ये एक मेजरमेंट ले रहे हैं हम लोग, यहाँ पे कुछ भी है, जैसे दस है, यहाँ ग्यारह है, बीच का ये डिस्टेंस क्या उतना हुआ, वन इंच मेरा हो गया, ठीक है। अब इसको सबसे पहले हम लोग क्या किए हैं, चार पार्ट में डिवाइड किए हैं। तो तीन अगर लाइन टानोगे तो चार पार्ट में डिवाइड हो जाएगा, मतलब एक, दो, तीन, चार, डिवाइड हो गया। अब इसको बोलते कैसे हैं, मान लीजिए ये मेरा दस इंच है, ये मेरा ग्यारह इंच है, ठीक है।
अब आप कुछ मेज़र कर रहे हो और आ गया वो इस पॉइंट पे, तो उसको हम लोग कैसे लिखेंगे, ठीक है। अब मान लीजिए किसी भी इंच में जाओगे ना, इसको बोलते हैं वन बाई फोर, इसको बोलते हैं वन बाई टू, और ये वाला पार्ट होता है थ्री बाई फोर, ठीक है। तो मान लीजिए आप कुछ मेजरमेंट किए और इस पार्ट पे आया, तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, दस बाई वन बाई फोर इंच। समझ में आ गया। अगर इस पॉइंट पे आता है तो इसको हम लोग बोलेंगे टेन एंड हाफ इंच। इस पॉइंट पे आएगा तो टेन थ्री बाई फोर इंच, और इस पॉइंट पे आएगा तो ये तो हमारा है ही ग्यारह इंच। समझ में आ गया। तो इस तरीके से हम लोग बोलेंगे। अब हम आपको कॉन्सेप्ट सिखा रहे हैं सूत का, ठीक है। सूत भी हमारे इंच से ही रिलेटेड है, उसको मैं एक अपने दूसरे पेज में बताता हूँ। ये भी यहीं पे होगा। पहले आप देख लो हम लोग कितने पार्ट में डिवाइड किए थे, यहाँ से यहाँ के बीच में आपका मान लीजिए ये एक इंच है, ठीक है। सबसे पहले हम लोग इसको डिवाइड किए थे चार पार्ट में, यानी कि तीन बार टान दो तो ये चार पार्ट में डिवाइड हो गया, एक दो तीन चार। अब इसके अंदर में ये वापस से दो दो पार्ट में डिवाइड होता है, मतलब ये भी दो पार्ट में, ये भी दो पार्ट में, ये भी दो पार्ट में, ये भी दो पार्ट में। तो अब टोटल कितना पार्ट बन गया, one two three four five six seven eight. और इसी को हम लोग सूत बोलते हैं, मतलब एक इंच बराबर आठ सूत होता है। बहुत जगह सूता भी कहा जाता है, एस यू टी यू सूता, ठीक है। तो क्लियर हो गया। यही चीज़ हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं। मैं अगर आपको टेप में दिखाऊं, जूम करके दिखाता हूँ, यहाँ से आप देख पा रहे हैं सात से आठ वाला पॉइंट। यहाँ पे सबसे पहले तो मैंने आपको बता दिया, ये वाला है आपका वन बाई फोर, ये वाला है आपका हाफ, और ये वाला है आपका थ्री बाई फोर, ठीक है। ये चीज़ क्लियर हो गया। अब नेक्स्ट मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। देखिए इस वाले पार्ट में आप देखिए, इस वाले पार्ट में देखिए, ये पार्ट वापस से यहाँ पे डिवाइड हुआ है दो पार्ट में, मतलब ये एक पार्ट, ये दो पार्ट, ये तीन, ये चार, ये पाँच, छः, सात, आठ। समझ में आया। और इसी चीज़ को बोलते हैं सूत। ये एक सूत है, ये दो सूत है, ये तीन सूत, ये चार सूत, ये पाँच, छः, सात और आठ। और आठ सूत को मिला के हम लोग बोलते हैं टोटल एक इंच। क्लियर हो गया। I hope आप लोग को ये चीज़ क्लियर हो गया होगा। और बेसिक चीज़ है जो आप लोग को ये समझ में आना ही चाहिए। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो हम लोग क्या-क्या चीज़ कवर किए हैं। सेंटीमीटर कवर किए, मिलीमीटर कवर किए, इंच कवर किए हैं, सूत कवर किए हैं, फीट को कवर किए हैं, और बच गया हमारा यहाँ पे मीटर। चलिए मीटर भी मैं आपको दिखा देता हूँ मीटर कैसे मिलेगा। तो आप जान के रख लो, एक मीटर बराबर होता है हमारा हज़ार मिलीमीटर, या अगर आप बोल सकते हो यहाँ पे हंड्रेड सेंटीमीटर, ठीक है। तो चलिए हम लोग जाके देखते हैं हंड्रेड सेंटीमीटर कहाँ मिलता है। तो ये है हमारा टेप।
तो इस टेप को जैसे जैसे मैं खोलूँगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं सबसे पहले आपको यहाँ पे मिलता है टेन, यानी कि ये टेन सेंटीमीटर है। फिर वापस से आता है ट्वेंटी। इस तरीके से हम लोग टेप को खोलते जाएंगे खोलते जाएंगे और यहाँ पे आपको मिलेगा एट्टी, फिर मिला नाइन्टी और यहाँ मिला आपको हंड्रेड। तो ये हंड्रेड मिलने का मतलब क्या है, यहाँ पे ये हंड्रेड सेंटीमीटर बोल रहा है। हंड्रेड सेंटीमीटर मतलब हमारा थाउजेंड मिलीमीटर हो गया और इसी के साथ ही यही हमारा है वन मीटर का माइलस्टोन। तो हम लोग पहुँच गए वन मीटर पे, क्लियर हो गया। तो मीटर देखना बहुत ही आसान होता है, ऐसा कोई बड़ी बात नहीं है। इंच वाले में आप देख सकते हो, यहाँ पे देखो फोर्टी के ऊपर में यहाँ पे तीन डैश चार है, यानी कि तीन फीट चार इंच, तीन फीट पाँच इंच, तीन फीट छः इंच, ये सब इंपॉर्टेंट होता है। मेन जो फंडा था हमारा इंच का ही था। एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ जो आप लोग के मन में एक सवाल आती है कि आप जब जाते हो यहाँ पे 16 इंच के पास, तो 16 इंच के पास में आपको ये ब्लैक कलर का ये मार्किंग दिखता है, ये आपको 16 इंच के मल्टीपल पे मिल जाएगा, यानी कि 32 इंच पे वापस से आपको ये मिलता है। तो ये क्या है, तो मैं आपको बता दूं, ये एक स्टैंडर्ड मेजरमेंट है, एक स्टैंडर्ड यहाँ पे मार्किंग किया रहता है 16 इंच के इंटरवल पे, जो कि कारपेंट्री फिटिंग्स में मेजरमेंट करने के काम आती है। जैसे पहले का टाइम में या अभी के टाइम में भी जो वार्डरोब बनता था ना, उसका जो सेल्फ बनता था, वो जो पार्टीशन होती थी, वो 16 16 इंच का एक स्टैंडर्ड रखा जाता था, उसी में ये यूज़ किया जाता है। तो कारपेंट्री यूज़ के लिए ये चीज़ यूज़ किया जाता है, ठीक है। आप इंटरनेट पे भी इसको सर्च करोगे तो आपको ये मिल जाएगा। अगर आपको डाउट है कुछ भी है तो आप मुझसे कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं आपको इस पर हेल्प कर दूंगा। कोई चीज़ अगर समझ में नहीं आया है तो, लेकिन मुझे नहीं लगता कि किसी को अगर समझ में नहीं आया हो, आप लोग को ज़रूर आया होगा समझ में। फिर भी डाउट है तो आप लोग मुझसे बता सकते हैं। तो वीडियो कैसी लगी है आप लोग मुझे ज़रूर बताइएगा। वीडियो को दबा के लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट जरूर कीजिए। इससे क्या होगा कि आपकी कमेंट मेरी नज़र में रहेगी और ये जो गिव अवे है इसमें आपको हेल्प मिल सकता है। एक Measuring Tape आपको FREEMANS का यहाँ पे फाइव मीटर का फ्री में मिल सकता है, ठीक है। इसके लिए आपको कुछ भी नहीं करना है, वीडियो को शेयर करना है, लाइक करना है बस। तो गाइज़ अगर आपको चाहिए FREEMANS का टेप, आप अगर आप लोगों को ख़रीदना है तो इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में जा सकते हैं, आपको लिंक मिल जाएगा अमेजन से, जहाँ से मैंने परचेज़ किया था। तो गाइज़ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर कुछ न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय, टाटा, जय हिंद।